कैसा होगा जून का महीना आप सबके लिए, आपकी अंकों के अनुसार क्या खास लेकर आया है ये महीना, जुड़े रहिए। Hi everyone, this is Jaya Karamchandani. I am the astro numerologist and the vastu expert और आज आपसे बात कर रही हूँ क्या खास लेकर आया है जून का महीना आपके लिए। अगर आप हमारे चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो welcome to the family, quickly hit the subscribe button. और अगर आप ऑलरेडी हमारे परिवार से जुड़े हुए हैं तो well get up a cup of tea और कॉफ़ी, क्योंकि बहुत ही खास होने वाला है ये आज का कॉन्वर्सेशन। जून का महीना राशि अनुसार इस महीने प्रधानता होने वाली है जेमिनाई की, और यूँ कहूँ तो मंथ है सिक्स नंबर यानी जून। साल को यूँ कहूँ 24 का half way through. Lot of new things globally as well आपको पर्सनली भी इम्पैक्ट करने वाली हैं, पर कुछ अंकों के लिए बहुत ही खास होने वाला है। आप में से कुछ को शिकायत रहती है कि सात, आठ और नौ वालों के लिए कुछ खास बातें ज़रूर बताएँ। वेल, दोनों ही पहलू आपके सामने शेयर करने वाली हूँ। पहली चीज़, सब अंकों के लिए यूँ कहूँगी कि एपिसोड के एंड में आपके साथ एक बोनस टिप शेयर कर रही हूँ, जिसे आप ज़रूर एंड तक वॉच करें क्योंकि वो आपको हेल्प करेगी आपकी ग्रोथ में। आप हैं नंबर वन यानी सूर्य की प्रधानता वाले, और आपका जन्म हुआ है एक तारीख को, दस तारीख को, उन्नीस और अट्ठाईस तारीख को किसी भी महीने की। You rule by planet sun. जैसे सूर्य में अपना तेज होता है, सूर्य में अपना एक रौब होता है। जून के महीने में आपके लिए ये महीना पिछले महीने मई में जैसे खास रहा है, कुछ चीज़ें आपकी बननी शुरू हुई तो इस महीने में भी होंगी, लेकिन यूँ कहूँ कि मिड जून तक, मिड जून के बाद आपको थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा क्योंकि थोड़ी सी लापरवाही आप में अगर आ रही है तो you have to fix that. Be focused, be disciplined. बहरहाल ये महीना आपके लिए अच्छा रहेगा। Continue focusing and working hard, क्योंकि बहुत एम्बिशियस हैं आप, कुछ बहुत ही खास करना चाहते हैं आप। हड़बड़ाहट में नहीं, फोकस और डिसिप्लिन के साथ absolutely you can achieve. Overall health के दृष्टिकोण से यूँ कहूँ कि इस महीने थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आपको सडन एलर्जीज़ की वजह से या आपको सडनली ऐसा लगेगा कुछ खाया वो आपको सूट नहीं किया, that sudden thing you have to keep in mind. Otherwise usually it's going to be great for you the month of June. Relationship के दृष्टिकोण से यहाँ पे हो सकता है आपके घर कुछ मेहमान आ जाए कुछ दिनों के लिए और वो मेहमान है शायद आप या आपके स्पाउस में से किसी एक की खास बनती नहीं है। वेल, कहते हैं ना मेहमान ईश्वर का स्वरूप होता है, थोड़ा सा ध्यान रखना। And if you are a host take care of it. But yes, मेहमानों की वजह से अपने रिश्ते में खटपट ना आ जाए, इस बात का ध्यान रखिएगा। लेकिन बच्चे, they are going to enjoy, they are going to love the company. उनको लगेगा कि it's a party time and the celebration time. तो वेल, पढ़ाई पे फोकस रहे, थोड़ा सा इस बात का आपको एज अ पेरेंट ध्यान रखना पड़ेगा। रिलेशनशिप में वर्क प्लेस पे पिछले कुछ समय से आप वर्क प्लेस की पॉलिटिक्स से परेशान हैं। आप मेहनत बहुत करते हैं, आपको अपने एफर्ट्स का रिकग्निशन नहीं मिल रहा था। Well, this month you will see the shift. वो कोई खास कॉलीग है जो आपके लिए दिक्कतें क्रिएट कर रहा था, उससे आपको छुटकारा मिलने के चांसेस हैं। Money wise it's going to be good. यूँ कहूँ तो ग्रोथ आपकी कंटिन्यू रहेगी, पर हैव क्लैरिटी ऑन वो आप उसको स्पेंड कहाँ कर रहे हैं। एक चीज़ का ध्यान रखिए, क्योंकि आप नंबर वन हैं, आपकी सोच अलग होती है। यूँ तो कहूँ आप अगर अपना मन बना लेते हैं फिर जल्दी दूसरों की सुनते नहीं हैं। स्टार्ट कंसिडरिंग अदर्स ओपिनियंस, करिए अपने मन की, लेकिन अगर कोई आपका वेल विशर है, आपके अपने हैं, include them in your decision making. और अक्सर ये वर्क प्लेस पे एक अच्छी हैबिट है कि आप भले ही डिसीजन अपना लें, लेकिन अपने कॉलीग्स को, को वर्कर्स को अपने डिसीजन मेकिंग में अगर आप उनका भी व्यू पॉइंट लेते हैं तो it becomes a team decision जो आपकी ग्रोथ के लिए अच्छा रहेगा। बात करते हैं नंबर टू की, यानी कि चंद्रमा की प्रधानता वाला अंक। Those who are born on 2nd, 11th, 20th and 29th of any given month, यानी आपके लिए ये महीना कंटिन्यूस रहेगा अच्छा, क्योंकि जैसे पिछले महीने में आपके लिए कोई नई बिगिनिंग हुई, कुछ नई खास बातें हुई, इस महीने में आपको अचानक से ऐसा लगेगा कि कोई फ्रेंड है, कोई कॉलीग है या घर में someone is just non-stop talking, but which is good. Emotionally you feel much more confident, you feel relaxed and calm, but किसी ऐसे के साथ जोड़ दिया जाए तो बहुत बातें करता है, that may create some unnecessary frustration. So I would say control that. अब वो क्यों कह रही हूँ, क्योंकि जेमिनाई का मंथ है, राशि की प्रधानता वाला नंबर सिक्स है, ईयर है twenty four. It's a beautiful combination and come number two, this is the chance where you will like it or not, maybe you will be paired with a colleague जो बहुत बोलता है या फैमिली एंड फ्रेंड्स जो बहुत बोलते हैं। So have patience there, otherwise it's a great month. Health wise continue watching your diet, increase your intake of salads and water, जो आपकी सेहत के लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि पानी आपके लिए बहुत एक मैजिकल रेमेडी है। And so is the nature walk.
रिलेशनशिप की बात करूं तो रिलेशनशिप में थोड़े से आपको लगेगा you have become Moody, मन में कुछ आता है और कहते कुछ हैं, बात बात में आप चिढ़ जा रहे हैं और आपकी एक्सपेक्टेशंस बढ़ गई हैं जिसे आपको क्लैरिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि अक्सर व्यक्ति मन में बहुत सारे डिसीशंस बना लेता है, कहता नहीं है, तो आपको कहना पड़ेगा। रिश्ते, बच्चे, सबके दृष्टिकोण से कहूँ it's a good time. Career में it's time to start focusing, क्योंकि खास तौर पर मिड जून के बाद आने वाले समय में भी आपको अपना you have to be ready, buckle up. कहने का मतलब ये है कि make sure you are paying attention to details. किसी भी ईमेल का, किसी भी कम्युनिकेशन का रिस्पॉन्स करने से पहले उसे पढ़िए। So much so do the evaluation कि कहीं कोई मिस्टेक्स तो नहीं है, और also what you are trying to communicate is it perceived in the same way. आपको थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि बेवजह राई का पहाड़ बनने के चांसेस हो सकते हैं आगे आने वाले महीने जुलाई में। तो start buckling up right away. Money wise things are fine for you, you need not worry. But हाँ, वो पैसा आपके पास पहुंचने में दिक्कत आ रही है तो आपका, लेकिन in receiving you are getting some issues. So here is what I will say, in your living space, घर में ज़रा चेक करें कि कोई भी ऐसी जगह जो आपको लगे आपने क्लटर पड़ा हुआ है, कीप इट क्लीन। और वो सारी चीज़ें जो आपने कुछ समय से नहीं यूज़ करी हैं, जिसे आपने सिर्फ होल्ड करके रखा है, तो रीवैल्यूएट। देखिए वो चीज़ जो आप यूज़ करेंगे जिसे आप कभी यूज़ नहीं करेंगे, उसे गिव इट अवे। ये आपकी लाइफ में will bring a feeling of ease. Overall as number two, good time, continue doing that. कहीं ना कहीं गेट टुगेदर्स होने के चांसेस हैं या सडनली आपको मन में ये आएगा कि ये कुछ नया करते हैं। Best is start picking up a hobby where you are using your creativity, वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। बात करते हैं नंबर तीन की, यानी जुपिटर की प्रधानता वाला है अंक। Those born on 3rd, 12th, 21st and 30th of any given month, you are number 3. अंक तीन की एक खास बात यह है, ये व्यक्ति मेहनती बहुत होता है, ख्याली पुलाव भी बहुत बनाता है, ज्ञान बहुत होता है, लेकिन अगर यही इसकी कंपनी खास नहीं है तो ज्ञान की जगह गॉसिप का बादशाह हो जाता है या क्वीन हो जाता है। You have to pay attention. This month आपको लगेगा कि अब तो बस आपका राज है, सब कुछ आपके अनुसार हो रहा है। वेल, चीज़ें आपकी बहुत स्मूथ होने वाली हैं। Health, continue to watching your diet, but otherwise yes, it's going to be good. Wealth के दृष्टिकोण से भी कुछ गिफ्ट्स मिलने के चांसेस हैं, फैमिली पैम्पर करेगी, अचानक से that celebration still continues, you will be in a very good mood.
जॉब में भी आपको रिकग्निशन मिल सकता है, पर लोग अप्रिशिएट करेंगे आपकी सोशल स्किल्स को, which is really good. However be careful in that socialising, किसी को कुछ आप ऐसा ना कह दें जो दिक्कत दे, क्योंकि हो सकता है आगे आने वाले महीने जुलाई और अगस्त में आपको किसी ऐसे बॉस के साथ या ग्रुप में ट्रांसफ़र किया जाए जिससे बनने में थोड़ा सा दिक्कत आएगी। वो क्यों? क्योंकि आप बोलते बहुत हैं और जिसके साथ आपको पार्टनर करेंगे वो बोलते कम हैं। वेल, तो बेस्ट इज़ बोलने से पहले सोचना शुरू करिए, otherwise is a good time. Relationship के मामले में भी it's perfect. You and your partner both will have that good spike of energy, emotions and passion, which is really good for your relationship. Maybe making a meal together, just suddenly making a plan कि बाहर होकर के आते हैं, घूम के आते हैं, तो it's a good time. But learn to relax as well, ease out. बच्चों की बात कहूँ, फ्रेंड्स या सिबलिंग्स, इन सब की बात करूँ तो you are going to enjoy the time related to their studies, their school work and all. Kids are going to get some easy time as well. तो ओवरऑल बहुत अच्छा समय है। मनी के दृष्टिकोण से और इन्वेस्टमेंट के दृष्टिकोण से कहूँ कि stay put from investment. Sudden decisions जिसमें आपको मन में आए कि इन्वेस्ट करते हैं, इनसे थोड़ा सा दूर रहिएगा, क्योंकि थोड़ी सी रॉन्ग इन्वेस्टमेंट हो सकती है। सो अगर आपको किसी चीज़ में इन्वेस्ट करना है, evaluate and make sure you understand, and your decisions are not backed by your gut feeling only, it is backed by the actual data. अगर कॉन्फिडेंट नहीं है तो किसी से सलाह मशवरा करें। ओवरऑल रिश्ते, मनी, एजुकेशन, फाइनेंस, करियर, इन सब के दृष्टिकोण से ये महीना आपका अच्छा होगा। जहाँ पे सावधानी बरतने की ज़रूरत है कि हंसी मजाक में आपने किसी को कुछ कह दिया और वो बात बिगाड़ न दे, तो इसीलिए अपने बोलने के तरीके को थोड़ा सा ऑब्जर्व करिए। अक्सर व्यक्ति उन रिश्तों को they take it for granted, जो उनको लगता है अरे ये तो अपने हैं, और यकीन मानिए ये अपने ही हैं। जो छोटी छोटी बात उनको दिल को अगर चुभ जाए तो फिर वो बात उनके दिल को लग जाती है, राई का पहाड़ बनने में देर नहीं लगती। So the best way is अपने जितने अपने हैं उनको अपना बनाए रखने में मेहनत ज़्यादा लगती है, रिमेंबर that. बात करते हैं अंक चार की। वो व्यक्ति जिसका जन्म हुआ है चार तारीख का, तेरह तारीख का, बाईस या इकतीस, राहु की प्रधानता वाला है अंक। इस महीने आपके लिए मई के मुकाबले ज़्यादा अच्छा होने वाला है और आने वाला महीना जुलाई भी आपके लिए बेहतर होगा। पर करना क्या है, खासतौर पर मिड जून के बाद तो समय अच्छा है, पर करना क्या है आपको इस दौरान, अंडरस्टैंड योर पर्पस। आपने लाइफ में बहुत मेहनत करी है, भाग दौड़ करी है, या आप पढ़ाई कर रहे हैं, जीवन के जिस पड़ाव में हैं, आपको प्रॉब्लम होती है फोकस करने में। आपको बहुत कुछ करना है और बहुत जल्दी करना है, और जो करते हैं उसको पूरा पूरे तरीके से कंप्लीट नहीं करते, ये प्रॉब्लम देती है।
अपनी सेहत पर ध्यान दीजिए कि don't just eat at the whim and fancy at the spur of the moment, कि उस पल में जो मन किया और खाया। ऑब्जर्व योरसेल्फ। आपकी डाइट आपकी हेल्थ को ठीक रखे, इसके लिए बहुत ज़रूरी है you become a mindful eater. और सेहत सिर्फ खाने से नहीं रहती, वो थॉट्स भी जो आप अपने मन में दे रहे होते हैं उससे भी होती है। So keep that in mind. Otherwise workout आपके लिए और मेडिटेशन आपके लिए रामबाण इलाज रहता है। वेल्थ के दृष्टिकोण से बात करूं तो कुछ आपको इन्वेस्टमेंट के रिटर्न्स आएंगे, लेकिन towards the end of the year 24। Right now you have to be just wise with your money and investment. Job continues as well, projects मिलने के चांसेस हैं। मनी आपको देखना पड़ेगा जब आ रहा है, स्टार्ट गिविंग ग्रैटिट्यूड, क्योंकि you will see that it goes a long way. आप थोड़े से स्ट्रेस में आ जाते हैं, खर्चों की लिस्ट आपकी पहले तैयार होती है इनकम आने से पहले। Infuse the ritual of gratitude in your life. और हाँ, अपने घर के जितने भी सेप्टिक टैंक हैं और बाथरूम वाली जगह हैं, उन सबको आप एक स्टोरेज प्लेस ना बनाएं। वही चीज़ें रखें जिनकी वहाँ पे ज़रूरत है। ख़ास तौर पर अपने बाथरूम को revisit and clean it and align it. Don't make it a dumpster. Relationship में अपने स्पाउस के साथ, कॉलीग्स के साथ या बच्चों के साथ, this is the time you have to put a plan in place. आप चीज़ें बगैर सोचे समझे करते हैं जिसमें आपको अपने लिए टाइम नहीं है, बच्चों के साथ स्पेंड करने के लिए टाइम नहीं है, या काम के वर्किंग आवर्स बहुत बढ़ गए हैं। Put a plan and a rule in place कि किस समय आपके लिए आपके पास समय रहे परिवार के लिए, और जॉब को ओवर एक्सटेंड ना करें that you bringing it home, that it is consuming you. That balance is important. So money, relationship, health, finance के दृष्टिकोण से बैलेंस आपके लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन ख़ास तौर पर जून के महीने में आपको एक मन में ये थॉट ज़रूर आएगा, वेर एम आई गोइंग, आधा साल होने को आया है, what is it that I am trying to achieve. And इसके लिए आपके प्लानिंग बहुत हेल्प करेगी, क्योंकि नाउ इज़ द टाइम जो आपने मेहनत करी है, कौन सा रिजल्ट आप चाहते हैं और कहाँ कमी है या कहाँ you really need to up level your efforts, ये आपको स्पष्टता मिलने लगेगी। तो अक्सर एक तो जीवन में आपके जो प्रभाव आते हैं वो ग्रहों के बदलाव से भी आते हैं कि कौन सा ग्रह इस महीने कहाँ पे है, उसकी दृष्टि किस राशि पे है और उसका प्रभाव आप पे क्या आएगा। दूसरी चीज़ होती है आपके अंकों के अनुसार, लेकिन जब ओवरऑल इम्पैक्ट सिर्फ आप पे नहीं ग्लोबली भी आता है। एपिसोड के अंत में उस पे भी आपके से बात करने वाली हूँ। बात करते हैं अंक पाँच की, बुध की प्रधानता वाला वो व्यक्ति जिसका जन्म हुआ है पाँच तारीख का, fourteenth and twenty third of any given month, you will have impact of Mercury, and particularly this month it's going to be an amazing month.
पिछले महीने भी आपके लिए अच्छा रहा है। That continues the celebration and ease and एक बिंदास वाली फीलिंग आपको आएगी कि भाई सानू की नहीं, सब ठीक हो रहा है, you are enjoying the life. अक्सर होता है ना कि मेहनत करें, you are not reaping the fruits, but इस दौरान आपको अचानक से you will have influx of work, new projects, new deal, कोई न्यू रेफरल्स जो आपके बिजनेस के लिए अच्छा है। तो वेल्थ एंड मनी के लिए ये महीना आपके लिए अच्छा है। ग्रोथ भी विजिबली, विजिबिलिटी आपको मिलेगी and I it is visible to you, I should say. Growth wise जब आप काम में मसरूफ़ हों तो अपने खाने पीने का ध्यान ज़रूर रखें and I would say add a habit of journaling, add a habit of meditation or gratitude in your life and a calendar in life, क्योंकि you do just get to things at the whim and fancy. अचानक से मन में आया तो किया बगैर सोचे समझे। कैलेंडर होने से आपको एक विजिबिलिटी होगी, एक प्लान होगा कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। मनी के लिए अच्छा है। रिलेशनशिप के दृष्टिकोण से आप काम में बिजी हैं या घूमने फिरने में हैं फ्रेंड्स के साथ, आपका मन लग रहा है, लेकिन start giving a hand at home, whether it is tutoring your kids, helping them with their school work और helping your spouse और सिग्निफिकेंट अदर्स, क्योंकि आपके रिलेशनशिप के लिए ये बहुत ज़रूरी है। कहते हैं ना, समझदार को इशारा काफ़ी। It is not living under the roof that builds the relationship, it is caring for each other and having the trust is important. एक छत के नीचे रहने से परिवार नहीं बनता, एक दूसरे को समझने से, एक दूसरे को ये एहसास दिलाने से कि you care, रिश्ता उससे पनपता है और बनता है। और ज़रा खुद से पूछिए कि पिछले कुछ समय में आपने कितना समय बिताया है इस एहसास को जागृत करने में। Now is the time, get on it. So overall रिश्तों के दृष्टिकोण से, धन के दृष्टिकोण से, यूँ कहूँ तो अंक अपना कमाल तो करते हैं, करते तो आप हैं। अंक एक आइडिया देता है आपके अंदर जिससे आप इम्प्लीमेंट करते हैं या उसके अनुसार you take actions, लेकिन कहीं ना कहीं कैसे करना है ये फ्लेक्सिबिलिटी आपको है। ये एपिसोड आपको गाइड करता है कि क्या स्टार्स कह रहे हैं, क्या अंक कह रहे हैं, लेकिन करना आपको है। Overall good time for you. Infuse your intention कि सब अच्छा है और सब अच्छा ही हो रहा है और अच्छा ही होगा। Start caring and show that care. बात करते हैं अंक छः की, यानी कि शुक्र की प्रधानता वाला वो व्यक्ति जिसका जन्म हुआ है छः तारीख का, पंद्रह तारीख का और चौबीस तारीख का, शुक्र की प्रधानता वाला, और ये है सिक्स मंथ यानी शुक्र की प्रधानता वाला और राशि है जेमिनाई। खास बुध की प्रधानता, ये आपके लिए अच्छा रहेगा महीना। थोड़ा सा रिलेशनशिप में काम बनते बनते रुकने के चांसेस दिख रहे हैं, जो दिक्कतें ला सकता है।
अब यहाँ पे पहले तो ओवरऑल ये महीना आपके रिलेशनशिप, फैमिली सबके लिए अच्छा है, लेकिन अगर आप कुछ नया कर रहे थे, आपको किसी पर भरोसा था बिजनेस के लिए या रिलेशनशिप के लिए, कुछ ऐसी आपको न्यूज़ मिलेगी या उनके बारे में बातें पता चलेंगी that may not be something you are expecting, पर ये मान के चलिए कि किसी बहुत बड़े एक्सीडेंट से ईश्वर आपको पहले बचा रहा है। अक्सर व्यक्ति की अपनी समझ और राय औरों के मामले में गलत होती है या वो कुछ और समझता है, लेकिन जब ईश्वर की मेहर होती है तो ईश्वर उनकी आंखों पे से पट्टी हटाता है, उनकी सच्चाई सामने दर्शाता है। तो इसमें वक्त को बुरा नहीं कहा जा सकता। सेहत के दृष्टिकोण से आपको अगेन बहुत ज़्यादा डाइट भी अच्छी नहीं है, बहुत ज़्यादा वर्कआउट भी अच्छा नहीं है। तो कहते हैं ना, एक दिन भूखा रहो व्रत का नाम लेके तो ठीक है, रोज़ाना अगर व्रत का नाम लेके भूखा रहे व्यक्ति तो सेहत पे वो अच्छा प्रभाव नहीं देती। सो बैलेंसेस की आपको अपने लुक्स और हेल्थ पर ध्यान देना है, यस, लेकिन फैमिली पर भी ध्यान दीजिए। कहीं ना कहीं जो आप काम कर रहे हैं health wise, don't starve yourself. कहूँगी कि अपनी सेहत और अपने डाइट का ध्यान रखिए। वेल्थ के दृष्टिकोण से ये महीना आपके लिए अच्छा है। यहाँ पे थोड़ा सा इस महीने start focusing on your savings, unnecessary expenses पे थोड़ा सा कंट्रोल करें। रिलेशनशिप के मामले में तो अगर if you are trying to settle और न्यू कमिटमेंट, उसमें early part of the June आपके लिए अच्छा है। Mid part of the June शायद चीज़ें थोड़ी डिले हो जाएं। फैमिली, फ्रेंड्स, सिबलिंग्स के साथ अपने रिलेशनशिप में, फिर वो चाहे आपके बच्चे भी हों, थोड़ा सा सेट एक्सपेक्टेशंस। हर व्यक्ति अगर आपकी आदत है सिर्फ हाँ करते हैं हर चीज़ में, तो आपका वर्कलोड बढ़ जाएगा। सेट एक्सपेक्टेशंस राइट, ना बोलना थोड़ा सा शुरू करिए या सिखाइए, जो चीज़ आपको ओवरवेलम ना करे। तो वही बात अपने बच्चों के साथ भी, उनको भी यही सिखाना है कि अननेसेसरी टाइम इन्वेस्ट ना करें उन चीज़ों पे जिसका is no way going to get the value और the return back. Money की वाइज कहूँ, वेल्थ के बात या फाइनेंसेस या करियर के मामले में बैलेंसेस की, you will earn well. कहीं ना कहीं आपके साइड रिटर्न्स भी आने शुरू हो गए हैं, इन्वेस्टमेंट्स, आप you picked up a side hustle और you are planning to pick a side hustle जो आपके लिए अच्छी है। Overall for the month of June, if you all are watching, one thing I would say is become smart and sensible. एक व्यक्ति बारिश देखता है, घर से गाड़ी लेके निकल जाता है किसानों की गाड़ी में बैठा हूँ, गाड़ी गीली होगी, मैं तो नहीं, लेकिन ये देखना ज़रूरी है कि गाड़ी में गैस टैंक फुल है या नहीं और आप कहाँ जा रहे हैं, और जहाँ जा रहे हैं क्या उनको पता है आप जा रहे हैं, और जहाँ आप जा रहे हैं does it even matter, is it priority. तो कहने का मतलब ये है, For the month of June, if you are number six, devote your time and energy to the task that is the priority. Unnecessary उसे वेस्ट ना करें। बात करते हैं अंक सात की। वो व्यक्ति जिसका जन्म हुआ है सात तारीख का, सोलह तारीख का और पच्चीस तारीख का, केतु की प्रधानता वाला है ये अंक। इस महीने आपके लिए कहूँगी कि ले लो, पंगे मत लीजिए लोगों से। आप बोलते नहीं हैं या मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है आपके कहने की वजह से। इस महीने आपको सावधान रहना है कि अननेसेसरी किसी फीमेल की वजह से आपकी लाइफ में या इवन ऑफिस स्पेस में खटपट ना हो जाए। अगर आपकी फीमेल बॉस है तो आप अगर जो कहना चाह रहे हैं कहिए, show it backed by data, don't just present your assumptions. थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, so just be very careful. उस वजह से आप अपनी फैमिली लाइफ पे अपना अननेसेसरी एंगर ना निकालिए, क्योंकि वो बात जो ऑफिस की है वो आप अपनी रिलेशनशिप में बेवजह टेंशन ना ले आएँ और कहीं बेवजह बच्चों को ना डांटें। You see how things flow. तो अगर मन खुश है, जिसके लिए आपको मेडिटेशन रेगुलरली करना है, ऑफिस की दिक्कतें या ऑफिस की दिक्कतें घर में ना ले आएँ, बेवजह घर की दिक्कतें ऑफिस ना ले जाएं। कहने का मतलब ये है, इस महीने सावधानीपूर्वक फीमेल्स के साथ डील करें, वो आपकी बॉस हो या वाइफ या बेटी या फ्रेंड या सिस्टर, क्योंकि एक तो सौ शब्द कहने की जगह आप दस शब्द कहते हैं और जब कहते हैं वो स्पष्टता से नहीं कहते, या जो कहते हैं आप अकड़ के साथ या अड़ियल होके कहते हैं, सामने वाले को समझ नहीं आती। You have to be very careful and internet in I would say intentional about how you present. Intent is important. Seven के लिए बहुत ज़रूरी है वो जो करता है उसकी इंटेंट ठीक हो, लेकिन परसीव्ड वैल्यू भी वैसी होनी चाहिए। तो ओवरऑल हेल्थ, वेल्थ, रिलेशनशिप, बच्चों के मामले में फाइनेंसेस ठीक हैं आपके, जहां आपको सावधानी बरतनी है presentation of what you saying and how you present. और अक्सर आपको अगर गुस्सा आए या चिड़चिड़ाहट आई है तो बेस्ट is have patience, एक गिलास पानी पी लीजिए। आप झट से you will find your focus and calmness and balance. बच्चों को मैनेज करना अपने आप में एक बहुत बड़ी कला है, खुद को मैनेज करना उससे भी बड़ी कला है। तभी कहते हैं ना, जीवन इज़ द बेस्ट टीचर. और जीवन के हर अनुभव से सीखते हुए व्यक्ति ऐसे ही आगे बढ़ता है जैसे एक बच्चा एक ग्रेड से, एक क्लास से दूसरे ग्रेड। थोड़ा सा इस महीने you have to act maturely. बात करते हैं अंक आठ की। शनि की प्रधानता वाला है अगर आपका जन्म हुआ है आठ तारीख का, सत्रह तारीख का और छब्बीस तारीख का। इस महीने आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। आप मेहनत करते हैं, you going to get rewards and you going to get appreciation for your efforts.
काम में आपने बहुत मेहनत करी है, पिछले कुछ समय कुछ काफ़ी टाइट डेडलाइंस वाले प्रोजेक्ट थे, अपनी सेहत को नज़रअंदाज न करें, हो सकता है थोड़ा वेट पुट ऑन कर लिया है या थोड़े से हेल्थ इश्यूज ऑलरेडी आ रहे हैं, तो प्लीज़ डोंट इग्नोर देम। अपनी हेल्थ को गेट अ चेकअप डन और थोड़ा सा अपने वर्कआउट्स के लिए, मेडिटेशन के लिए समय निकालें। किसी के जाने से सृष्टि रुकती नहीं है। व्यक्ति अगर ये सोचे कि मैं बहुत इंपॉर्टेंट हूँ तो बहुत बड़ी गलतफहमी है। मेहनत तो आप जीवन में लिखा के लाए हैं, लेकिन इस महीने आपको रिवॉर्ड्स मिलने के चांसेस हैं। सेहत को इग्नोर मत करिए। वेल्थ के दृष्टिकोण से जो आपने मेहनत करी है उसका आपको रिवॉर्ड्स मिलेंगे, रिकग्निशन मिलेगा। जो प्रमोशन था या न्यू प्रोजेक्ट जिसमें आप जाना चाहते थे, चांसेस बहुत अच्छे हैं, लेकिन आपको कहना पड़ेगा, make it clear, don't assume चीज़ें हो जाएंगी। एक होता है व्यक्ति भूखा बैठा है और कहता है मुझे खाना मिल जाएगा। एक होता है व्यक्ति कहता है भूख लगी है, मुझे कहना पड़ेगा, उसको जाके लाना पड़ेगा या बनाना पड़ेगा। तो आप इस दूसरी कैटेगरी में आते हैं जिसमें आपको ग्रोथ चाहिए तो आपको क्रिएट करनी पड़ेगी, अपने बॉस को बोलना पड़ेगा and you have to deliver results. Relationship के मामले में वैसे भी आपके घर में आपकी चलती नहीं है, आपके घर में राज किसी और का है, मेहनत आप करते हैं और आपके मन में अक्सर ये बात आती है कि ये क्या है। वेल, कुछ चीज़ें ईश्वर लिख के भेजता है। आपके केस में जो आप लगातार मेहनत करते हैं, आप रिश्ते को बना के चलना चाहते हैं। एक होता है ताली दोनों हाथ से बजती है, एक होता है ताली एक ही हाथ से बज रही है, सामने वाला सिर्फ ज़बरदस्ती हाथ को आगे ला के क्लैप कर रहा। आपके केस में आपको अपने रिश्ते में एक्सपेक्टेशंस को ठीक करना पड़ेगा, क्योंकि एक व्यक्ति के कंधे पर उतना बोझ नहीं देना चाहिए कि वो गाड़ी आगे न जा सके। आपने अपने रिश्ते में बहुत मेहनत करी है, now is the time to bring understanding back. कुछ चीज़ें प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं, आपके मन में चल रही हैं, उनसे डरने के बजाय उनको स्पष्टता से कह दीजिए। रही बात बच्चों की, कहावत है जो व्यक्ति अपनी इज्जत नहीं करता उसको इज्जत नहीं मिलती। आपने आजीवन परिवार और बच्चों और कुटुंब के लिए दिया, लेकिन उनकी इज्जत नहीं मिलती। जो व्यक्ति दूसरों से मांगता है तो सामने वाले को लगता है उसको चाहिए, लेकिन पहले खुद को दीजिए, वही चीज़ आपको दूसरों से आसानी से मिलेगी। माँ बाप अपनी जिम्मेदारी बच्चों के प्रति, परिवार के प्रति निभाते हैं, लेकिन अगर बच्चों को लगे अरे ये उनका फ़र्ज़ है, कौन सा बड़ा काम किया, तो कहीं अपनी जिम्मेदारी निभाने में गलती करी है। तो ये एक्सपेक्टेशंस आपको अपनी फैमिली में you have to reinstill and restate, otherwise काफ़ी अच्छा परिवार है आपका। जॉब वाइज आपके लिए अच्छा है, एज I said growth के चांसेस हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बस आपको कहना पड़ेगा। ओवरऑल नंबर एट अगर आप हमें देख और सुन रहे हैं तो एक चीज़ कहूँगी, बहुत ही प्यारा सा नंबर है ये।
क्योंकि इसको आठ से इन्फिनिट सिर्फ इस नंबर में है वो दम जो बन सकता है, और इन्फिनिट बनने के लिए इसे अपने दोनों पैरों पर खड़ा होना पड़ता है, अपने अंतर्मन से जुड़ना पड़ता है। आपके जीवन में स्ट्रगल्स या हार्डवर्क का सिलसिला जारी रहा है, लेकिन जो ग्रोथ और सक्सेस आपको मिलती है, फिर वो चाहे परिवार के साथ हो, प्रोफेशनल लाइफ में हो, वो तब मिलती है जब वो चीज़ जो आप बाहर चाहते हैं, समाज से चाहते हैं, वो आप खुद को देने लगे। बहुत बड़ा राज है ये। बात करते हैं अंक नौ की। मंगल की प्रधानता वाला वो व्यक्ति जिसका जन्म हुआ है नौ तारीख का, अट्ठारह और सत्ताईस तारीख का, आप में जोश बहुत है। ये महीना आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। बहुत से आपके रुके हुए काम बनने वाले हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप बहुत समय डिवोट करेंगे तो अपनी सेहत को नज़रअंदाज मत करिएगा, क्योंकि कुछ एसिडिटी होने के चांसेस हैं। और जहाँ तक हो सके ड्रिंकिंग से दूर रहिए, सट्टे से दूर रहिए। स्टॉक आपको लगे कि रातों रात रईस हो जाएंगे तो वेल, आपको अपने जीवन के अनुभव से पता है कि यह कितना सच है या नहीं। खाने पीने का ध्यान रखिए। लेट आवर्स काम कर रहे हैं तो इन बिटवीन टेन टेन मिनट्स का ब्रेक ज़रूर लीजिए, क्योंकि you will feel recharged and refresh. Work wise, professionally, finance के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा है। आपको ग्रोथ मिलेगी, आपको कुछ नए रास्ते, नए आयाम खुलने वाले हैं, आपको एक नया जोश भी आएगा आपके अंदर। ये आपके रिश्तों के लिए अच्छा है, परिवार में बच्चों के लिए अच्छा है, फ्रेंड्स और फैमिली के लिए अच्छा है, क्योंकि जब आप करने पे आते तो सिर्फ आप अपना जीवन नहीं तारते, अपने साथ साथ औरों का भी तारते हैं। आपको इसमें सपोर्ट करती हैं अपनी सिग्निफिकेंट अदर, तो एक्नॉलेज देम, अप्रिशिएट देम। आपके रिश्ते में वो प्यार और पैशन बना रहेगा तो बेस्ट है। जेन्युइनली बर्थडेज और एनिवर्सरी ना भूलें, क्योंकि आपकी आदत है आप लोगों से मिलते हैं, उनका नाम भूल जाते हैं कि भाई ये कौन है, तेरी शक्ल तो याद है, तेरा नाम याद नहीं है, या आपको अपनी ही एनिवर्सरी याद नहीं है, अपने ही बच्चों के जन्मतिथि याद नहीं है। तो एक काम करिए, टेक्नोलॉजी के इस समय में कैलेंडर बहुत इजी है, रिमाइंडर्स डालिए। It is time to buckle up, spend some time with family. So overall work wise आपके प्रोजेक्ट्स बढ़ेंगे, फाइनेंस वाइज ये आपके लिए समय अच्छा है और ग्रोथ रहेगी। जहाँ पे आपको ध्यान देना है एक चीज़ पे कि आपको करियर में कोई पीछे से आके बैक स्टैप ना करे। And what do I mean by back stab? आपने अपने कुछ राज शेयर करे, ट्रस्ट करके अपने कॉलीग्स के साथ, आपको लगा वो सुनते हैं अपने हैं। कहा जाता है दुनिया में कोई भी चीज़ मुफ्त नहीं होती। कॉलीग्स के साथ रिश्ता प्रोफेशनल रखना चाहिए, no matter what. Personal relationship personal. जिन्हें आप कॉलीग्स मानते हैं, let me be brutally honest, हो सकता है वो भी उसी प्रमोशन के लिए ही कोशिश कर रहे हो जो आप, तो हर व्यक्ति अपने बारे में सोचेगा। आप गलत नहीं करेंगे, लेकिन अपना प्रोटेक्शन करना आपका हक बनता है। So be very careful what's going on behind your back. Do not reveal your work secrets, no matter how good a friend you are with your colleague, क्योंकि कॉलीग है वो।
मिल के काम करना बहुत ज़रूरी है एज अ टीम, बट बेवकूफ़ होना, कहते हैं ना, एक गाल पे अगर चाटा मारे कोई व्यक्ति तो उसकी गलती, दूसरे गाल पे भी मारे तो आपकी गलती। तो व्यक्ति अपने जीवन से सीखता है। ट्रस्ट करना अपनी जगह है, लेकिन ट्रस्ट आसानी से करना गलत हो जाएगा। सो अपने काम, अपने यूएसपी, अपने सीक्रेट्स, अपनी एक्सपर्टीज़ को manage it, don't just reveal it like that, क्योंकि ये महीना आपके लिए अच्छा है। आगे आने वाले महीने में ये चांसेस हैं कि आप ही के फेथ को कोई ब्रेक ना करे वर्क प्लेस पर। सो जस्ट बकल अप। ये तो बात हुई हमारी अंक एक से लेके नौ आप सबके लिए कि जून का महीना कैसा है। मुझे ज़रूर बताएँ कि इनमें से कौन सी बात आपको रिलेट हुई। अब यहाँ बात करती हूँ बोनस टिप की। इस महीने में आप सबके लिए एक ग्रोथ बनी रहे, वो अबंडेंस बना रहे, जो आपका फ्लो बना रहे, तो जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इस इमेज को आप प्रिंट आउट करके अपने वॉलेट में रख सकते हैं। जून से लेके ये पूरे दिसंबर 24 तक ये आपको सपोर्ट करेंगी चीज़ों में ना, कहते हैं वो जो एक फ्लो बना रहे उसके लिए, तो फिर वो हेल्थ हो, अबंडेंस हो, या परिवार में वो आपकी इज्जत हो, या आपकी लोग सुने और आप लोगों की सुने, उस मामले में ये आपको वो एनर्जी ब्लेस करता रहेगा। ग्लोबली अब we are into half way through 24। Globally naturally कुछ चीज़ें होने के चांसेस हैं जो संकेत दिख रहे हैं कि weather related some happenings, but also एक उथल-पुथल स्टॉक मार्केट की। बिटकॉइन एक नई करेंसी बन चुक-, चुकी है और बनती जा रही है, लेकिन एक उथल-पुथल नए तरीके की मार्केट में some new players coming up some with some new innovations, कुछ ऐसे संकेत हैं इस महीने। मुझे ज़रूर बताएँ दुनिया के किस कोने से जुड़े हैं आप, और हाँ, आज आपका फेवरेट टिप क्या था। इसे एपिसोड को शेयर ज़रूर करें, शेयर करने में कंजूसी ना करें। कहते हैं ना, भला करो तो भला होता है। Well, thank you for sharing and liking this episode.